हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The perfect study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, थोड़ा सा वीडियो में हम लोग इंपॉर्टेंट एग्जाम डेट के ऊपर बात करने वाले हैं। चाहे आप B.Ed के फर्स्ट सेमेस्टर में हैं या फिर आप B.Ed थर्ड सेमेस्टर में 2023 में आपको एग्जाम देना है, तो एक एक्सपेक्टेड डेट हम लोग जानेंगे महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी का, और साथ में अपनी प्यारे यूनिवर्सिटी वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल और एक तरीके से महाराजा सुहेलदेव स्टेट यूनिवर्सिटी के एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट के बारे में बात करेंगे। और एक पॉइंट पर और हम लोग बात करेंगे, क्या एग्जाम आठ फरवरी से ही स्टार्ट होगा या फिर इससे आपकी एग्जाम डेट आगे बढ़ेगी। तो कंप्लीट वीडियो होने वाली है। इसके बाद रिक्वेस्ट करेंगे जो हम क्लास आपको पढ़ाते हैं उस क्लास को अच्छे से आप लोग कवर करिएगा और नोट्स लेके अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। आइए, सबसे पहले यदि हम लोग महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ की बात करें तो आपको पता होगा कि जो आपका एग्जामिनेशन का प्रोसेस है वो नौ फरवरी को समाप्त हो रहा है और आपकी यूनिवर्सिटी अट्ठाईस जनवरी को एक नोट नोटिस जारी करते हुए साफ साफ बता दिया है कि 15 फरवरी तक जो आपका मिड टर्म की परीक्षा है या फिर जो भी कॉलेज का प्रोसेस वगैरह है सब कुछ आप कंप्लीट कर लीजिए। फरवरी के अंतिम सप्ताह में, यानी हम कह सकते हैं 25 फरवरी के बाद कभी भी आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। उसके पहले पहले एक तरीके से आप लोग अपनी पूरी अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा, ठीक है। तो 25 फरवरी के बाद आपका एग्जाम स्टार्ट होने की 99% संभावना है, तो इसको आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। पच्चीस फरवरी हो गया आपका किसका, कहोगे सर महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का, ठीक है। चलिए आइए हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम लोग वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल का, जो बच्चे बहुत परेशान थे। देखिए आपका यहाँ पे दो एक तरीके से फरवरी का एग्जामिनेशन का प्रोसेस समाप्त हो रहा है और जो आपकी वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी है एग्जामिनेशन फॉर्म के बाद पंद्रह से लेकर बीस दिन का आपको समय देती है, कभी कभी से कम भी दे, लेकिन एक सामान्य हम लोग लेके चल रहे हैं जो हर साल होता है, हर सेमेस्टर में होता है, तो पंद्रह से बीस दिन इसका समय मिलता है। तो ये मान के चलिए जो आपका एग्जाम स्टार्ट होने की संभावना है वो पंद्रह से लेकर बीस फरवरी के बीच में हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाए, ठीक है। तो आपको इसको लेके बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। आपका एग्जाम जो है भैया वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल का, तो कहोगे सर जी हमारा एग्जाम पंद्रह से लेके बीस फरवरी के बीच में आपका स्टार्ट होने की पूरी संभावना ऐसी बताई जा रही है, ठीक है। और जो भी डेट आएगी हम आपको जरूर Update करेंगे, ठीक है। चलिए उस हिसाब से आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। अब हम लोग बात करेंगे अपने प्यारे यूनिवर्सिटी महाराजा सुहेलदेव आजमगढ़ के बारे में। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। एक इकतीस तारीख को नोटिस भी जारी होती है जिसमें साफ साफ यहाँ पे देखो थोड़ा सा हिंट दे दिया गया है कि पूर्व निर्गत सूचना के अनुसार परीक्षा आठ फरवरी से प्रारंभ होगी, जिनका कार्यक्रम विद्यालय के वेबसाइट पर उपलब्ध है। अभी तो कार्यक्रम उपलब्ध नहीं है एग्जाम शेड्यूल, लेकिन जल्दी ही आपको अपलोड देखने को मिलेगा और एडमिट कार्ड भी आपको जल्दी ही देखने को मिल जाएगा। तो बिल्कुल परेशान मत होइए, छह से सात तारीख के बीच में आपको एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। तो एक बार अपने कॉलेज से एक बार वेबसाइट पे आप Update करते रहिएगा और हम भी आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे जैसे आगे का प्रोसीजर बढ़ता है, ठीक है। तो जो वीर बहादुर सिंह की महाराजा सुहेलदेव वाले बच्चे हैं, आठ फरवरी से फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम 99% संभावना है कि बिल्कुल हो, ठीक है, बिल्कुल हो। एक परसेंट इसलिए करें थोड़ा सा जो एक तरीके से एग्जाम शेड्यूल आ जाएगा तो वो भी कंफर्म हो जाएगा। और एक तरीके जो आपका थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चे हैं उनका जो नौ फरवरी से, तो आपको पता होगा नौ और ग्यारह को, ठीक है।
तो इस हिसाब से दोनों तीनों यूनिवर्सिटी की हम लोग मुख्य रूप से बात कर लिए। तो आप बेहतर रूप में जो क्लास पढ़ा रहे हैं उन क्लास को आप एक एक पॉइंट को अच्छे से कवर कर डालिएगा। क्लास में जितनी क्लास है जब भैया सबको कवर कर लीजिएगा, चाहे आप महाराजा सुहेल से हो, चाहे वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल, या फिर आप महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ से हो। यदि आपका सिलेबस मैच हो रहा तो पढ़िएगा महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाले, लेकिन जो महाराजा सुहेल और वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल भैया इनके अकॉर्डिंग ही क्लास चली, तो बेहतर रूप में आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए। और नोट्स वगैरह के लिए इस नंबर पर जाइएगा, कोई डाउट वगैरह लगे तब भी इस नंबर पर जाके हमसे कुछ भी डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद रिक्वेस्ट कर रहे हैं जाके आप लोग सिर्फ और सिर्फ क्लास में फोकस करिएगा और जो क्लास पढ़ा दिए उनको ज्यादा से ज्यादा आप लोग कवर करिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं शाम को हम लोग अपने क्लास के साथ, तब तक आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए और सभी भाई बहन को जय हिंद जय भारत।